Hello Friends, आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel online study zone में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जनरल अवेयरनेस के पार्ट टू के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हमारा पार्ट टू हो चुका है। अगर आपने पार्ट वन को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं हूं निरंजन और आप सभी का एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। देखिए, पहला क्वेश्चन होगा जो 21 से स्टार्ट होगा, क्योंकि हम लोगों ने पहले पार्ट्स में 20 क्वेश्चन कवर करा दिया है और हम हर एक पार्ट में 20 क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो ये हमारा 21 क्वेश्चन होगा जो कि इस प्रकार है। भारत का मानक समय पाकिस्तान के मानक समय से कितना आगे है? तो ये तीस घंटे तीस मिनट आगे है। ठीक है, यानी कि जो ग्रीनविच जो रेखा है वो क्या होता है कि जो जीरो डिग्री देशांतर के से होकर गुजरता है। ठीक है, तो हम लोग को पता है कि हम लोग का जो ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटा आगे पड़ता है, ठीक है, यानी कि साढ़े पाँच घंटा आगे पड़ता है। लेकिन क्या होता है कि जो पाकिस्तान का समय है वो पाँच घंटा वहीं पड़ता है, यानी ग्रीनविच से ये पाँच घंटा की दूरी पर है, लेकिन हमारा जो है साढ़े पाँच है। तो इन दोनों के बीच तीस मिनट का डिफरेंसेस आता है। ठीक है, तो आपको ये याद होना चाहिए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए, दूसरा नंबर प्रश्न आपका इस प्रकार है कि नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पेट्रियाट के संस्थापक कौन थे? ठीक है, हिंदू पेट्रियाट के जो संस्थापक थे वो हरीश चंद्र मुखर्जी थे, आपको पता होना। ठीक है, चलिए देखते हैं थर्ड प्रश्न। देखिए, थर्ड प्रश्न आपका इस प्रकार है कि शिमला समझौता कब हुआ था? तो शिमला समझौता आपका हुआ था 2 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को। तो आपको एक और प्रश्न यहाँ से बनता है कि शिमला सम्मेलन कब हुआ था? ठीक है, आपको कंफ्यूज हो जाता है कि शिमला समझौता और शिमला सम्मेलन। तो शिमला सम्मेलन जब हुआ था वो 1945 ईस्वी को हुआ था। ठीक है, 1945 ईस्वी को शिमला सम्मेलन हुआ था, जो कि 28 जून को ये हुआ था। 28 जून 1945 को शिमला सम्मेलन हुआ था और ये लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में हुआ था। तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है, आपको कंफ्यूजन हो जाती होगी, तो आप ध्यान में रखें कि समझौता जो हुआ था वो 1972 में किया गया था, लेकिन सम्मेलन जो था वो 1945 में हुआ था। क्लियर है? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए, अगला प्रश्न आपका ये बनता है कि बेवेल योजना कब प्रस्तुत की गई थी? ठीक है, बेवेल योजना कब प्रस्तुत की गई थी? तो ये 1945 ईस्वी को बेवेल योजना प्रस्तुत की गई थी। और आपने देखा कि जो सम्मेलन था, कौन सा सम्मेलन? तो शिमला सम्मेलन जो हुआ था वो 1945 में ही हुआ था, बेवेल के शासनकाल में। ठीक है, और एक और यहाँ से प्रश्न बनती है कि जो कैबिनेट मिशन था वो भारत 1945 में ही आया था, सॉरी 1946 में आया था। क्लियर है? देखिए, अगला प्रश्न बनता है कि हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड था। ये आपको याद होना चाहिए कि हिंदी का पहला समाचार पत्र का नाम था उदंत मार्तंड। ठीक है, इसका प्रकाशन कब हुआ था? तो ये 1826 ईस्वी को इसका प्रकाशन किया गया था, लेकिन कहाँ पर किया गया था ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसका प्रकाशन स्टार्टिंग में जो हुआ था वो कलकत्ता से हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अवध, जो कि अवध जो है राज्य ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कब हुआ था? तो ये 1856 ईस्वी में हुआ था और ये उत्तर प्रदेश की एक राज्य जो था उत्तर प्रदेश, उसी को अवध के नाम से जानते थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए अगला प्रश्न आपका ये बनता है कि चोलामू, ठीक है, चोलामू झील किस राज्य में पड़ता है, यानी कि स्थित है? तो ये आपका सिक्किम में पड़ता है। और सिक्किम दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 मई को सिक्किम दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये आपको याद होना चाहिए। और हाल ही में एक प्रश्न बना है कि सिक्किम में पहला, जो कि सिक्किम का पहला हवाई अड्डा बना है तो उसका नाम क्या है? तो पोक्यांग जो हवाई अड्डा है वो सिक्किम में स्थित है और ये पहला सिक्किम का हवाई अड्डा बना है जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया। तो ये बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, आपको अच्छे से याद होना चाहिए। देखिए अगला प्रश्न है कि लोहित, ठीक है, लोहित किसकी सहायक नदी है? तो ये ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसकी सहायक नदी है ये लोहित, ठीक है। अगला प्रश्न है इस प्रकार है कि भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा कब शुरू किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है कि वो वो 9 अगस्त 1942 को स्टार्ट किया गया था, लेकिन इसकी घोषणा जब हुई थी वो 8 अगस्त को हुई थी, 8 अगस्त 1942 को, लेकिन इसकी स्टार्टिंग यानी कि ये लागू हो गया था 9 अगस्त 1942 को आपका भारत छोड़ो आंदोलन। और इसी आंदोलन में महात्मा गांधी ने एक नारा दिया था, करो या मरो, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि ये किसका नारा है, ठीक है। तो आपको यहाँ से इतनी सारी क्वेश्चन की जानकारी हो जाती है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न बढ़ने से पहले एक और प्रश्न हमको याद आ रही है कि भारत छोड़ो आंदोलन किस लॉर्ड के शासनकाल में हुआ था, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो लॉर्ड लिनलिथगो का जो शासनकाल था 1936 से 1943 के शासनकाल था लॉर्ड लिनलिथगो का, तो उन्हीं के शासनकाल में ये भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका इस प्रकार बनता है कि सुब्रमण्यम भारती का संबंध किस क्षेत्र है? तो ये एक कवि थे, यानी कि सुब्रमण्यम भारती जो थे वो कवि थे और इनका संबंध लेखन या फिर कह सकते हैं कि ये एक साहित्य से क्षेत्र से जुड़े हुए थे, कवि से, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न है कि राजघाट बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है, यानी कि राजघाट बांध जो है वो किस नदी पर है? तो ये बेतवा नदी पर स्थित है, जो कि बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये यमुना नदी की सहायक नदी है, यमुना जो बेतवा है वो यमुना नदी में जाकर मिल जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका हैमर, ठीक है, हैमर एक अंतरिक्ष यान है, ठीक है, आपको याद होना चाहिए कि हैमर एक अंतरिक्ष यान है, यह किस देश का अंतरिक्ष यान है, ठीक है, यानी कि ये किस देश का अंतरिक्ष यान है? तो इसका राइट आंसर होगा अमेरिका। जो हैमर है वो अमेरिका का अंतरिक्ष यान है। और बात करते हैं अमेरिका के अंतरिक्ष के जो स्पेस जो सेंटर है उसका नाम क्या है? तो नासा है, आपको पता होगा, ठीक है, नासा के बारे में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को की गई थी, 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को की गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका इस प्रकार बनता है कि मृत्युदंड के लिए नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल करने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन बना है? तो इसका राइट आंसर होगा ओक्लाहोमा, जो है अमेरिका का एक राज्य है, इसने मृत्युदंड के लिए नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल करने वाला ये पहला राज्य बना है, जो कि बहुत अच्छा प्रश्न बनता है। देखिए अगला प्रश्न इस प्रकार है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक टीबी को समाप्त करने के लिए, जो टीबी रोग है जिसको क्षय रोग कहते हैं हिंदी में, ट्यूबरक्लोसिस जो इसका फुल फॉर्म होता है टीबी का, समाप्त करने के लिए अभियान चलाया, वो कब तक मतलब खत्म करने के लिए बोला गया है? तो ये 2025 तक इसको खत्म करने के लिए बोला गया है, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका बनता है कि मांडो मांडवी और या फिर जुआरी, जिसको दो ये नदी हैं, बोला गया है कि मांडवी और जुआरी किस भारतीय राज्य की प्रमुख नदियां हैं? तो ये गोवा की प्रमुख नदियां हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए 36 नंबर प्रश्न इस प्रकार है कि नेल पॉलिश, ठीक है, नेल पॉलिश को हटाने वाला यौगिक का नाम क्या है? ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, नेल पॉलिश को हटाने वाला यौगिक का नाम क्या है? तो इसका नाम होता है एसीटोन, ठीक है, एसीटोन आपको नाम याद होना चाहिए। देखिए अगला प्रश्न है कि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, ठीक है, इसका नाम याद रखना आपको, रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप का आविष्कारक किसने किया था, यानी कि आविष्कार किसने किया था? तो आपको पता होगा टेलीस्कोप का आविष्कार जो था, दूरदर्शी का आविष्कार गैलीलियो ने किया था, लेकिन रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप जब भी पूछा जाए तो आपको इसका राइट आंसर न्यूटन होगा, क्योंकि इन्होंने इसका खोज किया था रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप का। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कंफ्यूजन वाली प्रश्न है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न इस प्रकार है कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए 2017 का ऑस्कर विजेता किसे चुना गया? तो एमा स्टोन जो है अभिनेत्री हैं वो हॉलीवुड की, उनको ऑस्कर 2017 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में इनको ये पुरस्कार दिया गया, ठीक है, एमा स्टोन को। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका इस प्रकार बनता है कि कार्बेट नेशनल पार्क किस जानवर की रक्षा के लिए स्थापित किया गया था, यानी कि कार्बेट नेशनल पार्क जो है वो किस जानवर की रक्षा करने के लिए स्थापित किया गया था? तो ये बाघ यानी कि टाइगर के रक्षा करने के लिए ये कार्बेट नेशनल पार्क को बनाया गया था। और ये कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना कब की गई थी? तो ये 1935 ईस्वी को की गई थी, ठीक है, 1935 ईस्वी को की गई थी। और ये किस राज्य में स्थित है ये भी पूछा जाता है, तो कार्बेट नेशनल पार्क आपका उत्तराखंड राज्य में स्थित है, ठीक है। देखिए लास्ट प्रश्न आपका इस प्रकार है कि चतुर्थ विश्व, ठीक है, चतुर्थ विश्व की संज्ञा किसे दी जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा विश्व के समस्त मूल निवासियों को कहा जाता है कि चतुर्थ विश्व की संज्ञा दी गई है। तो दोस्तों अगर आप इसी प्रकार की और भी वीडियो चाहते हैं और आप इस प्रकार की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दिया हूं, अगर आप इसका वीडियो पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और इसी प्रकार की और भी पीडीएफ के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर आपको डेली 20 जीके के क्वेश्चन कराएंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। तो आप इस चैनल के साथ जुड़ जाइए। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 जल्द से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन रखिएगा ताकि हमारे द्वारा डाली गई डेली न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे, ठीक है। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning.